हेलो दोस्तों, आज हम व्रत के लिए बनाएंगे साबूदाना की ऐसी रेसिपी जिसके लिए आपको ना साबूदाना को घंटों भिगोना है, ना पहले से किसी तैयारी की ज़रूरत है। बस जब आपका मन करे तब आप इस रेसिपी को बना सकते हैं और व्रत के लिए ये बहुत ही tasty recipe है। तो इसके लिए ये मैंने अच्छी क्वालिटी का साबूदाना ले लिया है, ये टूटा हुआ बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह से आपको साबूदाना ले लेना है और इसमें डस्ट वगैरह बहुत होती है। इस तरह से देखिए थोड़ा सा सफ़ेद सफ़ेद निकलता रहता है, तो इसको ना हम पानी से धुलेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, कोई साफ़ कपड़ा ले लेंगे, उस पर हम इस साबूदाना को डालेंगे और किसी साफ़ कपड़े या किचन टॉवल से हम इसको अच्छे से रगड़ते हुए साफ़ कर लेंगे। तो किसी साफ़ कपड़े का ही इस्तेमाल करिएगा क्योंकि हम इसका व्रत के लिए बनाएंगे। तो इस तरह से हम रगड़ कर इसको अच्छे से मल मल कर साफ़ कर लेंगे, जिससे इसमें ज़रा सी भी डस्ट होगी या सफ़ेद पाउडर होगा वो अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने हर तरह से इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से साफ़ कर लिया है। और अब इसमें बिल्कुल भी कोई भी डस्ट या सफ़ेद जो पाउडर सा निकलता है ना साबूदाना से, वो बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी तरह से साफ़ करने के बाद अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं और कढ़ाई में हमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और इसी में लगभग एक से डेढ़ मुट्ठी मूंगफली के ये दाने डाल देते हैं। और अब लो फ्लेम पर ही हम साबूदाना और मूंगफली को रोस्ट कर लेते हैं। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, लगभग चार से पाँच मिनट तक ही भूनेंगे और हमें इसका कलर भी चेंज नहीं करना है। बस इससे जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा, जिससे हमारा नाश्ता भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इस तरह से लगभग चार से पाँच मिनट तक ही मैंने इसको भून लिया है और आप लोग देख सकते हैं कि इसका बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं हुआ है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से मैं आपको पास से दिखाती हूँ, इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और साबूदाना और मूंगफली को किसी अलग बर्तन में निकाल लेते हैं, जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और इस तरह से इसको फैला दीजिए, जिससे ये बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा। और ये देखिए अब अच्छे से ठंडा हो चुका है और मूंगफली के जो छिलके हैं वो भी बड़ी ही आसानी से निकलने लगे हैं। अगर आप चाहें तो छिलकों को निकाल सकते हैं, वरना मैं तो इसको ऐसे ही रोस्ट करती हूँ। इसको आधा मैंने मिक्सी के जार में डाल लिया है और इसका एक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होता है, जैसे मोटा रवा या सूजी आती है ना, बिल्कुल उसी तरह से मैंने इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसको एक बड़े बर्तन में डाल लेंगे।
साथ ही ये मैंने दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू ले लिए हैं और इनके छिलके निकाल लिए हैं और ये अब ठंडे हो चुके हैं। तो ठंडे हो गए हैं इसलिए मैं इनको इसमें कद्दूकस करके डालूँगी। और अगर आपके पास गरम आलू हैं तो आप उनको अच्छे से हाथों से मसल कर भी डाल सकते हैं, क्योंकि गरम-गरम आलू अच्छे से मसल जाते हैं और उसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहती हैं। तो इसीलिए ठंडे आलूओं को मैं कद्दूकस करके डाल रही हूँ, जिससे इसमें गुठलियाँ ना रहें, क्योंकि हाथों से मसलने से ये अच्छे से मसल नहीं पाएंगे। और इस तरह से मैंने दोनों आलूओं को अच्छे से इसमें कद्दूकस करके डाल दिया है। और अब मैं इसमें कुछ चीज़ें डालूंगी जो मैं व्रत में इस्तेमाल करती हूँ। तो ये मैंने आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च ले ली है। साथ ही मैं इसमें जो व्रत में खाया जाता है ना नमक, सेंधा नमक, वो डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें जीरा भी डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा लगभग एक इंच अदरक को घिस कर डालूंगी, जिससे इसमें बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। और साथ ही तीन से चार ये मैंने हरी मिर्च को बारीक काट कर ले लिया है। आप चाहें तो मिर्च को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी मैं इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करूंगी। आलू के ही मॉइस्चर से मैं अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और बाद में अच्छे से पता चल जाएगा कि मुझे इसमें कितने पानी की और ज़रूरत है। तो इसी तरह से देखिए मैंने इसको रगड़ कर अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, क्योंकि हमें इसका एक सॉफ्ट सा आटा लगाकर तैयार करना है। बहुत ज़्यादा हार्ड आटा नहीं लगाएंगे क्योंकि साबूदाना पानी को सोखता है, इसलिए थोड़ा सा सॉफ्ट ही रखेंगे। और इस तरह से देखिए मैंने एकदम से सॉफ्ट सा आटा लगाकर तैयार कर लिया है। और मैं आपको उंगलियों से दिखाती हूँ, देखिए बहुत ही सॉफ्ट आटा लगा है। तो इसको लगभग 10 मिनट के लिए हम रेस्ट के लिए रख देते हैं, जिससे साबूदाना हमारा इतनी देर में अच्छे से फूल जाएगा। और 10 मिनट हो चुके हैं तो इसमें लगभग मैं आधा आटा ले ले रही हूँ। तो ये साबूदाना से बना हुआ आटा है, इसलिए थोड़ा सा चिपकता है। तो लगभग आधा चम्मच घी मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ, जिससे ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और इस तरह से मैं एक लंबा सा रोल बनाकर तैयार कर लेती हूँ, क्योंकि इसका मैं इसी तरह से नाश्ता बनाऊंगी, अलग से छोटे-छोटे पीस करके नहीं बनाने हैं। इस तरह से जब आप बनाएंगे ना तो ये बहुत ही जल्दी से बन जाएगा। और किसी चाकू से इस तरह से लगभग आधा इंच के पीसेस में इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही फटाफट से हमारा सारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है और ना ही इसको शेप देने की ज़रूरत है। काटने से ही देखिए इसमें कितना बढ़िया सा शेप आ चुका है।
तो ये नाश्ता हम व्रत के लिए बना रहे हैं, इसलिए मैं मूंगफली के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि व्रत में हम कोई भी सरसों का तेल या रिफाइंड ऑयल इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। आप चाहें तो देसी घी में भी इसको बना सकते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और एक बार में जितना आसानी से आ पाएगा उतना नाश्ता हम डाल देंगे, क्योंकि ये नाश्ता हम साबूदाना से बना रहे हैं तो वो ज़्यादा फूलेगा भी, इसीलिए इस बात का खास ध्यान रखना है। और जैसे ही एक मिनट हो जाए तो इस तरह से हम इसके ऊपर तेल डालते जाएंगे, जिससे ये एक दूसरे से चिपकेंगे भी नहीं और अच्छे से फूल भी जाएंगे। और जैसे ही इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसी तरह से इनको क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरे इस व्रत वाले नए नाश्ते की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा और इस रेसिपी को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करिएगा। आप लोग मेरा ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मैं जो भी नई रेसिपी लेकर आऊँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और ये देखिए, फटाफट से हमारा बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, इसकी आवाज़ सुनिए कितना क्रिस्पी बना है। तो चलिए आप लोग भी इस टेस्टी क्रिस्पी नाश्ते का व्रत में आनंद लीजिए। मिलते हैं आप लोगों से इसी तरह की नई रेसिपी के साथ।